Hello good morning friends. आज की क्लास में हम नेक्स्ट टॉपिक जो आपका probability का है उसके बारे में स्टडी आउट करेंगे। प्रीवियस क्लासेस में हमने स्टैटिस्टिक्स और जनरल probability जैसे कि conditional probability, law of total probability, Bayes theorem, इन सभी को प्रैक्टिस आउट कर चुके हैं और सफिशिएंट नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स भी हमने लास्ट लेक्चर्स में सॉल्व आउट किए हैं। सो, आज की टॉपिक को हम स्टार्ट करते हैं इसी के साथ। हमारी आज की टॉपिक है probability डिस्ट्रीब्यूशन। अब probability डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, इसमें सबसे पहला जो टर्मिनोलॉजी हमें पता होना चाहिए किस तरह से आप probability का डिस्ट्रीब्यूशन करोगे, उसके लिए सबसे पहले आपको क्या पता होना चाहिए, एक टर्म होता है रैंडम वेरिएबल, एक टर्म होता है आपका रैंडम वेरिएबल। अभी रैंडम वेरिएबल कहने का मतलब क्या है, जैसे सपोज करते हैं कि आपने तीन कॉइन को टॉस किया एक साथ, या चार कॉइन को एक साथ टॉस किया, या तीन कॉइन को एक साथ टॉस किया, और किसी ने आपसे पूछा हेड आने की probability बताइए, probability डिस्ट्रीब्यूशन बताइए, तो हेड कितनी बार आ सकता है? हो सकता है हेड एक भी बार ना आए, हो सकता है हेड एक बार आ जाए, हो सकता है हेड दो बार आ जाए, हो सकता है हेड तीनों के तीनों कॉइन पे आ सकता है। तो ये जो वैल्यू चाहिए आपकी जीरो वन टू थ्री, ये क्या है आपकी, ये आपके क्या कहलाएँगे, यही आपके रैंडम वेरिएबल्स हैं। मतलब कि क्या है कि रैंडम वेरिएबल क्या है, एक तरह का ऐसा वेरिएबल जिसको आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हो, बट वो सेवरल पॉसिबिलिटीज में से एग्जिस्ट करेगा। तो मैं इसको यहाँ पे डिफाइन करूँ अगर, सो रैंडम वेरिएबल क्या है आपका, सो एक बार एक काम करते हैं, पहले इसको इरेज आउट कर देते हैं यहाँ से, ठीक है। सो आपका रैंडम वेरिएबल क्या है, a variable whose values cannot be predicted, cannot be predicted, but it is one among the, it is one among the several possibilities is called a random variable.
वही एग्जांपल वापस यहाँ पे लिख देता हूँ जो मैंने एग्जांपल दिया। For example, number of heads turns up when tossing a coin, when tossing a coin three times, three times hence आपका वेरिएबल क्या हो जाएगा, hence x is equal to क्या हो जाएगा, आपका एक भी हेड नहीं आ सकता है, एक हेड आ सकता है, दो हेड आ सकता है, तीन हेड आ सकता है। तो आप डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो। Hence, hence we can distribute the probability of any random variable of any random variable as, अब कैसे करोगे आप, देखो एक टेबल बनानी होगी आपको इसके लिए। GATE में इसके ऊपर एक नंबर क्वेश्चन जनरल मोस्टली आ जाता है। सो आपने एक टेबल बना लिया अपनी, इसमें आपकी दो रोज होंगी, एक में जिसमें आप रैंडम वेरिएबल लिखोगे, एक में आप उसकी probability लिख दोगे। ठीक है, थोड़ा स्ट्रेट हो गया, उसको सीधा कर देते हैं। कोई नहीं, चलिए अब यहाँ पे आप क्या करोगे, अपना रैंडम वेरिएबल डिफाइन कर दोगे। सो आपके रैंडम वेरिएबल यहाँ पे क्या है, 0 1 2 एंड 3। सो एक कॉलम एक्स्ट्रा बन गया, उसको आप डिलीट आउट कर दो यहाँ से। ठीक है, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा x और यहाँ पे आ जाएगा आपका पी एक्स। यहाँ पे x था आपका 0 1 2 3। 0 मीन्स एक भी हेड नहीं आना, 1 मीन्स एक हेड आना, 2 मीन्स दो हेड आना, 3 मीन्स तीन हेड आना। सो अगर आप सैंपल स्पेस लिखो तो मैं सैंपल स्पेस क्या होगा जरा देखो तो triple H H H T, H T H, T H H, H T T, T H T, T T H and triple T. Total number of items कितने होंगे? 8। अब उसमें से एक भी हेड ना आए, एक भी हेड ना आने का मतलब क्या है, तीनों के तीनों टेल आ जाए, तो उसके आने की probability क्या हो गई वन बाई एट, क्योंकि एक बार ऐसा हो रहा है। सिर्फ एक हेड आए तो देखिए एक हेड आने वाले कितने आउटकम्स है, 1 2 3, तो थ्री बाई एट। सिमिलरली दो हेड आने वाले भी तीन है आपके, तो थ्री बाई एट। तीनों पे एक बार, तीनों पे हेड आ जाए तो वो एक बार हुआ है तो वन बाई एट। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, अपने random variables की probability का डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हो। ठीक है, चलिए इससे ऊपर क्वेश्चन कैसे आएगा अभी आगे देखते हैं। रैंडम वेरिएबल आपके दो तरीके के हो सकते हैं, एक आपका डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल, दूसरा आपका क्यूमुलेटिव रैंडम वेरिएबल। तो दो तरीके के आपके पास random variables होते हैं, या कंटिन्यूअस random variables को हम भी बोलते हैं। चलिए, so types of random variable की बात करूं अगर, टाइप्स ऑफ रैंडम वेरिएबल की अगर मैं बात करूं, सो पहला है आपके पास डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल। फिर डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल क्या होता है वो देखते हैं। सो डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल क्या होता है कि अगर सपोज करो, अगर आप सपोज करो आ, कि आपके पास एक्स random variables हैं, एक्स रैंडम वेरिएबल है और उसमें से कोई एक वैल्यू आपका रैंडम वेरिएबल उठा लेता है डिस्क्रीट सेट ऑफ वैल्यूज में से, उसको आप क्या कहते हो, डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल बोलते हो। तो मैं इसको डिफाइन करूंगा, if a random variable x takes the finite number of the finite number of values, then x is called then x is called a discrete random variable. तो ये तो मतलब हो गया उसका क्वालिटेटिवली मतलब हो गया बेसिकली। बट इस बार आपको इसको मैथमेटिकली डिफाइन करना हो, देखिए मैथमेटिकली कैसे डिफाइन कर सकते हो। Let we denote the possible values taken by taken by random variable x, जैसे पीछे हमने वैल्यू ली थी ना जीरो वन टू थ्री, तो वैसे ही एक्स बी मैं मान लेता हूँ x one x two x three dot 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 x n. Then let probability of P is equal to xi is equal to pi. Then आप pi को कब probability फंक्शन बोलोगे? Probability function of a discrete random variable कब बोलोगे? Is called the probability of, is called the probability function of function if it satisfies, ये कंडीशन आपको पता होनी चाहिए, if it satisfies the following condition. तो ये सेटिस्फाई करना चाहिए फॉलोइंग कंडीशन को। क्या है वो कंडीशन? दो कंडीशन है आपकी। पहली चीज, ये जो जितनी भी पी आईज होंगी आपकी वो सभी की सभी क्या होनी चाहिए, ग्रेटर और इक्वल टू जीरो होना चाहिए फॉर ऑल आई। दूसरा, अगर आप इन सभी पी आई को जोड़ते हो x equal to zero to one I, तो इसकी वैल्यू वन आती है। चलो देखो भी आप पीछे जाके इनको अगर आप एडअप करोगे three one by eight plus three by eight four by eight four by eight plus three by eight eight is seven by eight, seven by eight plus one by eight is eight by eight, eight by eight is one. So ये एक ऐसा फंक्शन हो गया आपका, एक probability फंक्शन बन गया आपका। क्लियर है? ठीक है, या इसी को हम probability डेंसिटी फंक्शन भी बोलते हैं। ठीक है, सो आगे बढ़ेंगे, इसमें कंटिन्यू करेंगे। इसी चीज को दूसरे फॉर्म में भी आ, GATE में पूछा गया है, उसको भी मैं यहाँ पर डिफाइन कर देता हूँ। हेंस, हेंस या उसको एक साथ डिफाइन करेंगे, पहले दूसरा टाइप भी डिफाइन कर देता हूँ, उसके बाद दोनों को एक साथ डिफाइन करेंगे। दूसरा आपके पास होता है, दूसरा आपके पास होता है, आ, दूसरा टाइप है आपका क्यूमुलेटिव, क्यूमुलेटिव, या इसी को हम क्या कहते हैं, क्यूमुलेटिव एक बार हटा सकते हैं आप, क्यूमुलेटिव की जगह आप बात कर सकते हैं कंटिन्यूअस डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल की, सॉरी कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल की। दूसरा टाइप होता है आपके पास कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल। अभी कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल क्या होता है?
कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल क्या कहता है कि अगर सपोज करते हैं आपके पास एक कंटिन्यूअस रेंज हो, जैसे मैं कहता हूँ कि जीरो से फाइव हंड्रेड एक रेंज है, तो उनमें से कोई सेट ऑफ वैल्यूज अगर आपने कोई उठा ली रैंडम वेरिएबल की, तो उसको आप क्या कहोगे, कंटिन्यूअस कहोगे। A variable a variable that can take place, that can take, that can take one value from a continuous range of, from a continuous range of values. चलिए अभी मैं दोनों का एग्जांपल एक साथ देता हूँ। एग्जांपल ये है कि सपोज करते हैं मैंने क्या किया, एग्जांपल लिया, पहला एग्जांपल है आपका डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल का। डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल का एग्जांपल क्या होगा, जैसे कि बोला डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल क्या है, एक सेट ऑफ वैल्यूज में से, डिस्क्रीट सेट ऑफ वैल्यूज में से कोई एक वैल्यू उठा ले। जैसे सपोज करो आपने, आपसे किसी ने कहा कि आपने क्या किया है, आ, दो डाइस को एक साथ टॉस किया और उसमें से वो वेरिएबल उठाना है जिसमें सम आपका थ्री आ जाए। तो सबसे पहले तो एक्स में क्या क्या हो सकता है, मैंने कहा let x be any random variable, any random variable which includes the set of sum of numbers on throwing two dices. तो बताइए x क्या क्या हो सकता है, मिनिमम आपका क्या आ सकता है, वैल्यू टू आ सकती है, सम थ्री हो सकता है, फोर हो सकता है, फाइव हो सकता है, सिक्स हो सकता है, सेवन हो सकता है, एट हो सकता है, नाइन हो सकता है, टेन भी हो सकता है, इलेवन भी हो सकता है, मैक्सिमम ट्वेल्व होगा। तो रैंडम वेरिएबल तो ये सारे हो जाएंगे। बट किसी ने आपसे कहा कि let x one denotes, denotes, let x one denotes, let's x one denotes Let x1 denotes the sum of two dices. Sorry, यही तो मैंने डिफाइन किया, let x1 denotes the sum of two dices. तो देखिए अब आपके पास क्या है, यही तो सेट ऑफ वैल्यूज हैं, यही तो सेट ऑफ वैल्यूज हैं, इनके बाहर कुछ नहीं हो सकता है, सॉरी इनके बाहर तो कुछ और नहीं हो सकता है, या तो टू होगा, या तो थ्री होगा, या तो फोर होगा, या तो फाइव होगा, या तो सिक्स होगा, या तो सेवन होगा, या तो एट होगा, या तो नाइन होगा, टेन होगा, इलेवन होगा, ट्वेल्व होगा। तो हम यहाँ से ये कह सकते हैं कि ये वेरिएबल कैसा हो गया, एक डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल हो गया। ठीक है, चलिए दूसरा एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूँ, आपके कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल की मैं बात करूँ, आप सपोज करते हैं, अब अगर आप सपोज करते हैं, मैंने क्या किया, मैंने एक पेप्सी या कोका की बोतल ले ली, कोका बॉटल ले ली। अब कोका की बॉटल मान लेता हूँ, उसका जो वॉल्यूम है वो थाउजेंड एम एल का है। तो अब बताइए एक्स क्या है, एक्स क्या है, वॉल्यूम है of Coca bottle, of Coca bottle in thousand M L cup. So देखिए अब एक्स क्या ले सकता है, कोई वैल्यू ले सकता है ना, जीरो भी हो सकता, जीरो एम एल भी हो सकता है, वन एम एल भी हो सकता है, टू एम एल भी हो सकता है, थ्री एम एल भी हो सकता है, dot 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 till thousand M L तक कोई भी वैल्यू उठा सकता है, एनी ऑफ द वैल्यूज। तो क्या हुआ, आपने क्या किया, एक कंटिन्यूअस रेंज ऑफ वैल्यूज में से कोई वैल्यू उठाई, तो इसीलिए इसको क्या कहोगे आप, कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल बोलोगे। क्लियर है? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सो, अभी जो मैं पीछे आपका डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल में जो चीज़ बात कर रहा था, अब उस चीज़ पे वापस आ जाता हूँ। सो, मैं बोल रहा था वहाँ पे एक टर्म डिफाइन किया था मैंने, probability डेंसिटी फंक्शन। यहीं से आपसे सवाल बनने शुरू हो जाते हैं। तो सबसे पहला मेन टॉपिक जो है इस टॉपिक का वो है probability density function. Probability density function. अभी probability डेंसिटी फंक्शन क्या होता है? तो probability डेंसिटी फंक्शन क्या आता है, सपोज करते हैं आपके पास, सपोज करते हैं आपके पास एक कॉन्टिन्यूअस रैंडम वेरिएबल है, let sorry let x be any continuous random variable, कोई भी कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल है, then Then, then its probability density function PDF, आगे से मैं लिखूंगा इसको, probability density function PDF, मैंने इसको PI से डिनोट किया था, is defined such that, is defined such that, अब आपके पास कंडीशन है, क्या क्या कंडीशन है? पहली मैंने बोला था इन सभी की वैल्यू क्या होनी चाहिए, जो PI आपने डिफाइन किया उन सभी की वैल्यू क्या होनी चाहिए, PI, PI क्या है आपका, PI nothing but P of XI है, PI of X है, सॉरी PI of X है। इन सभी की वैल्यू क्या होनी चाहिए आपकी, हमेशा ग्रेटर और इक्वल टू जीरो होनी चाहिए। दूसरी, दूसरी मैंने बोला था कि अगर आप इनका सम करते हो, क्या करते हो आप, इनका सम करते हो, तो समेशन ऑफ वही minus infinity to plus infinity, summation of P x D x is equal to one, और इसी को आप दूसरे फॉर्म में कह सकते हो summation of P x is equal to one होना चाहिए। और तीसरी क्राइटेरिया आपकी क्या होती है कि अगर सपोज करो आपका रैंडम वेरिएबल ए से बी के बीच में लाई करता है तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, सिंपल है, आपको क्या करना पड़ेगा, समेशन करना पड़ेगा, integral of A to B P x D x. इसी को आप लिख सकते हो summation of x is equal to A, sorry यहाँ पे क्लोज ब्रैकेट नहीं है, सो आपको ए और बी को छोड़ के, so x greter than A x less than B आपको पी एक्स निकालना पड़ेगा। तो ऐसे फंक्शन को आप क्या कहोगे, probability डेंसिटी फंक्शन बोलोगे। तो ये तो बात हो गई आपकी किसकी, एक कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल की। वही चीज अगर आप, आपने एक और वेरिएबल डिफाइन किया, क्या डिफाइन किया आपने, डिफाइन किया एक डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल। तो अगर आप डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल की बात करोगे तो यही पीडीएफ क्या बन जाएगा आपका, probability मास फंक्शन बन जाएगा। क्या बन जाएगा, probability मास फंक्शन। चलिए इसको भी लिख देते हैं। दूसरा है आपका, तीसरी मेन जो टॉपिक है वो है आपकी probability मास फंक्शन। अब ये probability मास फंक्शन क्या है, तो वहां पे आपने एक्स माना था क्या, वहां पे आपने एक्स माना था एक कंटिन्यूअस फंक्शन। अब मैं मानता हूं यहाँ पे let x be discrete random variable, then मैं probability मास फंक्शन को पीएमएफ लिख रहा हूं शॉर्ट में। Then PMF P of x is defined as is defined as, अब इसकी कंडीशन क्या है, पहली P of x is equal to P x equal to x, भाई जितने भी आपको निकालना उस पर वैल्यू आप देख लोगे। दूसरा है इसकी भी वैल्यू क्या होनी चाहिए, हमेशा ग्रेटर और इक्वल टू जीरो होनी चाहिए। तीसरा क्या है, इन सभी का सम पी एक्स की वैल्यू क्या होनी चाहिए, ये भी वन के बराबर होनी चाहिए। तो ऐसे फंक्शन को आप क्या कहते हो, आप ऐसे फंक्शन को आप probability मास फंक्शन बोलोगे। क्लियर है? ठीक है, ठीक है। नाउ आगे बढ़ेंगे हम। टॉपिक अपनी जो टॉपिक स्टार्ट किया है वो है हमारा डिस्ट्रीब्यूशंस का। तो सबसे पहले हम डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन की प्रॉपर्टी देखेंगे, फिर कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन की भी प्रॉपर्टी देखेंगे। सो प्रॉपर्टीज ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, उसमें पहला है आपका डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन। और डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन की प्रॉपर्टी क्या है, सबसे पहले आपने प्रॉपर्टी लिखी, जो भी आपकी probability होगी इन सभी का सम क्या होगा, वन के बराबर होगा। दूसरा आपको क्या निकालना है, एक्सपेक्टेंस। एक्सपेक्टेशन क्या होती है, वही आपकी क्या होती है, mean होती है। सो mean और expectation that is measure around central tendency, ये किसके बराबर होता है आपका, ये बराबर होता है आपका summation of x into P x. आपको एक्स से मल्टीप्लाई करके उसकी probability से मल्टीप्लाई कर जाओगे, आपको mean मिल जाएगा। आपको इसके बाद आपको क्या निकालना है, वेरिएंस निकालना है। आपको क्या निकालना है, वेरिएंस निकालना है। सो वेरिएंस क्या होता है आपका यहाँ पे, summation of it is equal to expectation of x square, sorry expectation of, आप इसको थोड़ा सा चेंज करो, एक्स स्क्वायर माइनस एक्सपेक्टेशन निकालने के बाद उसका होल स्क्वायर कर दीजिए। तो इसी को आप दूसरे फॉर्म में लिख सकते हो। ये नथिंग क्या है आपका, summation of x square into P x minus summation x, sorry summation x P x का whole square, x P x का होल स्क्वायर। सेम वही फॉर्मूला जो कल मैंने आपको वहां पे बताया था। सो अगर आपको वेरिएंस पता है तो आप क्या निकाल सकते हो, एस डी निकाल सकते हो। सो एस डी क्या हो जाएगा आपका, एस डी मतलब standard deviation, it is nothing but under root of variance. तो ये सारी प्रॉपर्टीज आप यूज करके क्वेश्चन को सॉल्व आउट करेंगे, जो भी हमें थोड़ी देर में इसको सॉल्व आउट करेंगे। ठीक है, दूसरा, दूसरी प्रॉपर्टी है आपकी कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन की।
कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन। तो इसमें आपने क्या देखा, पहली प्रॉपर्टी आपकी क्या थी, पहली प्रॉपर्टी आपकी इसमें थी कि पहली प्रॉपर्टी इसमें आपकी आई थी कि समेशन ऑफ, अगर आपका इंटरवल माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी है तो समेशन ऑफ पी एक्स की वैल्यू क्या थी आपकी, पी एक्स डी एक्स की वैल्यू आपकी क्या थी, वन के बराबर थी। दूसरा, दूसरा आपने इसका आप बात करोगे आपके इसके एक्सपेक्टेशन की। एक्सपेक्टेशन को मैं ई एक्स से दिखा रहा हूँ, तो ई एक्स की वैल्यू होती है माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी, यहाँ पे आपका x into P x D x कर दोगे तो आपको एक्सपेक्टेशन मिल जाएगा। तीसरा आपका आता है वेरिएंस की बारी। सो वेरिएंस क्या होता है, nothing but variance is nothing but same वही इक्वेशन आपकी E x square minus E x का होल स्क्वायर, ई एक्स का whole square. So E x square क्या हो जाएगा आपका, इंटीग्रल ऑफ माइनस इन्फिनिटी से plus infinity x square into P x, sorry मैं इसको सही कर देता हूँ पी को, हाँ, into P x d x and minus integral of minus infinity से plus infinity x P x d x, इस पूरे का आपको क्या करना है, होल स्क्वायर करना है। तो वेरिएंस जब आपके पास आ गया तो standard deviation आप यहाँ से डायरेक्टली निकाल सकते हो। S D is equal to under root of variance, ये हमने कल देख ही लिया था। जहाँ पे mean और एक्सपेक्टेशन क्या है आपका, measures about central tendency, variance and S D क्या है, मेजर्स अबाउट डिस्पर्शन, ठीक है। चलिए, तो ये आपकी प्रॉपर्टी हो गई कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन और डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन की, ठीक है। चलिए अब एक क्वेश्चन देख लेते हैं इसी के ऊपर, उसके बाद हम आगे टॉपिक में बढ़ेंगे, इसमें जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं उसकी बात करेंगे। चलिए एक क्वेश्चन देख लेते हैं हम इसी के ऊपर। आज की क्लास का क्वेश्चन नंबर वन, क्वेश्चन नंबर वन कहता है random variable, a random variable x has probability distribution as follows, probability distribution as follows। अब आपको यहाँ पे x दिया है और उन्होंने p x of x i दिया हुआ है आपको। एक टेबल बना दिया, मैं टेबल बना बना रहा हूँ, उसमें समय लगेगा जीरो वन टू थ्री फोर, इनकी वैल्यूज दे रखी है उन्होंने के, टू के, थ्री के, फोर के एंड फाइव के। अभी आपसे फॉर्मूला पूछ, वैल्यूज पूछ रहे हैं। क्वेश्चन है वैल्यू ऑफ के क्या है, probability क्या है P x less than three के लिए। सी ए वो आपसे पूछते हैं mean एंड वेरिएंस क्या होगा। तो ये आपके पास क्वेश्चन है। चलिए सॉरी, सॉल्यूशन है आपके पास। अब ये एक डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल है, ठीक है, एक कैसा वेरिएबल है आपका, डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल है। सिंस ये डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल है तो डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल की प्रॉपर्टी क्या होती है, समेशन ऑफ पी एक्स वन के बराबर होगा, तो इन सभी की वैल्यू वन के बराबर होगी, तो के प्लस टू के प्लस थ्री के प्लस फोर के प्लस फाइव के, it is equal to one. This implies three के, सिक्स के, टेन के, फिफ्टीन के। So fifteen के is equal to one, this implies के is equal to what, one by fifteen, simple. अच्छा, दूसरा क्वेश्चन आपसे क्या कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कहता है probability निकालिए। probability क्या निकालनी है, P x less than three, less than three के बेसिस में क्या हो जाएगा, पी एक्स इक्वल टू जीरो पे आपको जोड़ना पड़ेगा, पी एक्स इक्वल टू वन के लिए जोड़ना पड़ेगा, plus P x equal to two के लिए जोड़ना पड़ेगा। सो एक्स इक्वल टू जीरो पे क्या है, के प्लस एक्स इक्वल टू वन पे टू के, एक्स इक्वल टू थ्री पे थ्री के, सो ये क्या आ गया सिक्स के। के की वैल्यू आपकी कितनी है, वन बाई फिफ्टीन। सो आपका वैल्यू क्या हो जाएगा यहाँ पे, ये हो जाएगा आपका two by five, three six, three by fifteen, ठीक है। चलिए आपको अगला वैल्यू निकालना है वो mean एंड वेरिएंस निकालना है। अभी mean एंड वेरिएंस के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक्स और पी एक्स लिखना पड़ेगा। क्योंकि mean क्या होता है आपका, आपने मैंने, मैंने mean अभी लिखवाया पीछे, ई एक्स इज इक्वल टू मैंने क्या लिखवाया, देखिए पीछे देखिए एक्स पी एक्स आई समेशन करवाया था, कहाँ गया एक्स पी एक्स का समेशन। सो mean है आपका एक्स इंटू पी एक्स का समेशन, राइट। और वेरिएंस है आपका, वेरिएंस था आपका summation of x square into P x minus summation x P x का होल स्क्वायर, यही वेरिएंस था। तो इसके लिए पहले आपको क्या करना पड़ेगा, टेबल बना लो, ज़्यादा बेटर रहेगा। तो मैं इरेजर उठाता हूँ, इन सब चीज़ को यहाँ से डिलीट करता हूँ और आपके लिए एक टेबल बना देता हूँ। सो, चलिए टेबल बनानी है हमें। पहली वैल्यू आपकी एक्स हो जाएगी, इसमें आपका एक वैल्यू आएगा एक्स, फिर पी एक्स, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका यहाँ पे एक्स आ जाएगा, यहाँ पे आपका पी एक्स आ जाएगा, यहाँ पे एक्स आई स्क्वायर आ जाएगा, यहाँ पे आपका x I P x आई आ जाएगा, यहाँ पे x I P x आई स्क्वायर आ जाएगा। तो वो रिमेनिंग स्पेस फ्री है, उसको डिलीट कर देंगे वहाँ से।
आपके पास वैल्यूज क्या क्या हैं, जीरो है, आपके पास वन है, आपके पास टू है, आपके पास थ्री है एंड लास्ट वैल्यू आपके पास फोर है। ठीक है, बाकी चीज़ों को यहाँ से इरेज आउट करो। चलिए सॉल्व करेंगे अब इसको। सो, यहाँ पे आपका एक्स आई है, ये आपका पी ऑफ एक्स आई है, यहाँ पे आप एक्स आई स्क्वायर कर लो, यहाँ आप X I P X I कर लो, यहाँ पे आप X I square P X I कर लो। चलिए एक्स आई था आपका zero one two three four, ये था आपका के टू के थ्री के फोर के एंड फाइव के। सो ये हो जाएगा one by fifteen, two by fifteen, three by fifteen, four by fifteen, five by fifteen. X I square ये हो गया जीरो, ये हो गया वन, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन। अब X I into P X I करना है, तो zero into this zero, one into this two by fifteen, twelve by fifteen, nine four thirty six by fifteen, sixteen five जा सिक्सटीन फाइव जा एट्टी बाई फिफ्टीन। सॉरी मैं थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया, ये सारी वैल्यू आपकी यहाँ पे आएंगी, मैं यहाँ पे मल्टीप्लाई कर रहा था। X I square into P X I करना है ना, तो जीरो, हाँ यहाँ पे आपका वन ये आएगा one into two by fifteen, ये जाएगा आपका सिक्स बाई फिफ्टीन, ये जाएगा थ्री फोर ट्वेल्व बाई फिफ्टीन, हो जाएगा फोर फाइव ट्वेंटी बाई फिफ्टीन। सिमिलर यहाँ क्या आ जाएगा आपका, यहाँ आ जाएगा आपका two by fifteen, X I square into P X I, four three twelve by fifteen, यहाँ आपका आ जाएगा nine four thirty six by fifteen, और यहाँ आपका आएगा sixteen into five eighty by fifteen. So अभी आपको क्या चाहिए, summation of P X I चाहिए, summation of X I P X I चाहिए, summation of X I P X I कर दो। Summation of X I P X I क्या हो जाएगा, two by fifteen, six by fifteen, eight by fifteen, eight by fifteen plus twelve by fifteen, twenty by fifteen, twenty by fifteen plus four twenty by fifteen, that is equal to forty by fifteen. अच्छा, इसका समेशन क्या होगा, X I square P X I का, इसकी वैल्यू हो जाएगी two by two by fifteen plus twelve by fifteen is, ये थोड़ा सा इसको बड़ा कर देते हैं ताकि डिफ्रेंशिएट कर सको आप इसको। Two by fifteen, twelve by fifteen, fourteen by fifteen, fourteen by fifteen plus thirty six by fifteen, that is equal to आपका यहाँ पे आ जा रहा है आपका ये two by two sorry two twenty fourteen plus thirty six, fourteen plus thirty six आपका हो जाएगा fifty, fifty plus eighty one thirty, that is equal to one thirty by fifty. So अब डायरेक्ट फॉर्मूला लगा दो आप। सो यहाँ से आपका एक्सपेक्टेशन या mean क्या हो गया, So expectation और mean is equal to what? Summation of xi into pxi, so it is nothing but 40 by 50. आप उसको सॉल्व आउट कर सकते हो, मैं उसको सॉल्व नहीं कर रहा हूँ। वेरिएंस क्या होता है? वेरिएंस होता है summation of xi square pxi minus summation of xi pxi का whole square. So xi square वो आया 130 बाई 15, ये हो गया माइनस फोर्टी बाई फिफ्टीन का whole square. So it is equal to 130 by 15 minus 1600 divide by 225। अब इसको सॉल्व करोगे तो ये नीचे आ जाएगा 225 और ये हो जाएगा 130 इंटू 15, और कैलकुलेटर में जब आप सॉल्व आउट कर लो इसको, सो 130 into 15 minus 1600, so it is coming out to be 350 divide by 225। So इस तरीके से आप, आ, ये मैंने एक जनरल क्वेश्चन करा दिया जिसमें आपने जितने भी टॉपिक अभी मैंने कवर अप करा इस टाइम पे, उन सभी के क्वेश्चंस एक साथ आ गए आपके। क्लियर है? ठीक है। तो इसी तरह के डिस्ट्रीब्यूशन को भी आप क्या कहते हो, जो मैंने ये डिस्ट्रीब्यूशन आपको अभी कराया, इसी को आप क्या कहते हो, इसी को आप कहते हो जनरल डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन। इसी को आप क्या कहते हो, जनरल डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन। सो मैं टाइप्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन में चला जाता हूँ, मैंने इसीलिए क्वेश्चन पहले करवा दिया। सो अब आप बात आती है टाइप्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन की। सो टाइप्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन आपके पास पांच तरीके के टाइप हैं। पहला है general distribution, general discrete distribution, दूसरा होता है आपका बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन, तीसरा होता है आपका हाइपर जियोमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन, चौथा होता है आपका ज्योमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन, पांचवा होता है आपका पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन। तो हम देखते हैं पहले जनरल डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन। इसका क्वेश्चन हमने ऑलरेडी सॉल्व आउट किया पीछे। तो जनरल डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, जिसमें जितने भी पॉसिबल वैल्यूज ऑफ एक्स है उन सभी को आप इंक्लूड आउट कर लो, उसी को आप क्या कहते हो, जनरल डिस्ट्रीब्यूशन बोलते हो। सो जनरल डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन, General discrete distribution is a table of possible values of x versus corresponding probability values, corresponding probability values is known as is known as general discrete distribution. जिसकी एग्जांपल मैं तब से देता ही जा रहा हूँ। जैसे ये भी एक आपका एग्जांपल था और ये एक आपका एग्जांपल हो गया, ये आपका एग्जांपल हो गया, ये भी आपका क्या है डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन का ही, जनरल डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन का ही एक एग्जांपल है। तो मैं वापस दोबारा उस एग्जांपल को नहीं दे रहा हूँ, बट चलिए वापस एक बार एग्जांपल वही लिख देता हूँ। सो हमारे पास था एक्स पी एक्स, एक्स क्या था, हेड आने की probability, हेड आने के जितने भी हैं चांसेस तीन टॉसेज में, तो 0 1 2 3, so it was one by eight, it was three by eight, it was three by eight, and it is one by eight. तो हमने ऑलरेडी अभी स्टार्टिंग में डिस्कस किया था इसको, ठीक है, ओके, ठीक है। चलिए अब इसके ऊपर जो है GATE में जो क्वेश्चंस आए हुए हैं पहले उनको सॉल्व आउट कर लेते हैं रिसेंट ईयर्स में। नंबर ऑफ क्वेश्चंस इसमें काफ़ी आए हैं, चलिए देखते हैं। क्वेश्चन है आपके पास और ठीक है, आपके पास क्वेश्चन जो आया है GATE में, GATE 2015 का क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट पेज पे करता हूँ। क्वेश्चन नंबर 2, GATE 2015 civil engineering में आया था। क्वेश्चन है consider the following probability mass function, मैं पीएमएफ लिख रहा हूँ, of a random variable x, p x comma q is equal to, आपका q है 1 माइनस क्यू है 0, q है if x equal to 0, if x equal to 1, otherwise. So ये आपको क्वेश्चन दिया हुआ है, पूछता है if q is equal to 0.4, if q is equal to 0.4, the variance of x is, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड टाइप क्वेश्चन है, NAT type, fill in the blanks type का क्वेश्चन आया। तो देखिए कैसे करेंगे। चलिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, अपना probability डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन बनाना पड़ेगा। चलिए आपके पास x है और आपके पास px है। तो आपके पास दो वैल्यू है। अगर x की वैल्यू जीरो है तो आपको q चाहिए। सो, अब यहाँ पे q की वैल्यू पॉइंट फोर दी हुई है, तो इसका मतलब x की वैल्यू जीरो है तो q की वैल्यू कितनी है आपकी, पॉइंट फोर हो गई। और x की वैल्यू जब वन है सो वन माइनस क्यू है तो one minus point four, so it is coming out to be point six. तो आपके पास दो वैल्यूज हो गई। तो हमें क्या करना है, हमें क्या निकालना है, हमें वेरिएंस निकालना। तो वेरिएंस क्या होता है आपका, वेरिएंस की इक्वेशन अभी लिखी थी। वेरिएंस की इक्वेशन होती है आपकी summation of X I square into P X minus summation X I P X I का होल स्क्वायर, राइट। सो मैं क्या करूंगा, टेबल बना दूंगा। अच्छा आप छोटी सी टेबल यहाँ पे बना सकते हो। आ, सो ये एक्स हो गया, यहाँ आपका पी एक्स आ जाएगा, यहाँ पे आपका एक्स आई स्क्वायर आ जाएगा, यहाँ पे आपका P X I into X I हो जाएगा, ये X I square into P X I हो जाएगा। तो यहाँ था आपका पॉइंट जीरो है और एक ये वन है, ये आपका पॉइंट फोर है, यहाँ पॉइंट सिक्स है, तो x I square zero one ही रहेगा। सो एक्स आई इंटू ये तो जीरो हो जाएगा, यहाँ पे आपका आ जाएगा, आ, ये आ जाएगा आपका X I into P X I, so it is point six only. X I square into P X I ये आपका जीरो ही होगा, और ये हो जाएगा आपका वन इंटू पॉइंट सिक्स, ये आपका पॉइंट सिक्स ही रहेगा। सो, अब आप इसको सॉल्व आउट कर सकते हो डायरेक्टली। मैं यहाँ पे टेबल बना देता हूँ ताकि आपको डिस्टिंग्विश हो सके। सो, ये हमने यहाँ पे टेबल बना दिया आपके लिए, ये आपके पास टेबल बन गई, ठीक है। थोड़ा सा नीचे हो गया, थोड़ा सा हल्का सा ऊपर कर देता हूँ, ठीक है। सो, ये आपके पास वैल्यूज आ गई। अब आपको क्या करना है, आपको वैल्यूज निकालनी। चलिए फॉर्मूला निकालते हैं वापस, एक पे चलते हैं। सो सॉरी, सो आपको वैल्यू निकालनी है वेरिएंस की। So variance is equal to summation of X I square into P X I minus summation X into P X I whole square. चलिए तो summation X I into P X I square क्या हो जाएगा, zero plus zero point six, point six आ रहा है यहाँ पे, so that is point six minus ये वैल्यू हो गई आपकी पॉइंट सिक्स, पॉइंट सिक्स का होल स्क्वायर, ये भी आपकी पॉइंट सिक्स आ रही है बट पॉइंट सिक्स का whole square, so it is be point six minus point three six. So आपका आंसर कितना आ गया यहाँ पे, आपका आंसर आ गया पॉइंट टू फोर, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो एक इस तरह का क्वेश्चन यहाँ पे GATE में आया हुआ है, ये GATE 2015 civil engineering में आया था, इसका आंसर आ गया आपका 0.24। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसी के ऊपर। सो क्वेश्चन नंबर 2, क्वेश्चन नंबर 2 कहता है in the following table, GATE 2014 2 marks का क्वेश्चन आया था mechanical engineering में। In the following table x is a discrete random variable and px is the probability density. The standard deviation is, SD पूछ रहा है, ऑप्शन आपको दिया हुआ था यहाँ पे 0.16, 0.36, ऑप्शन बी है ये, सॉरी, ऑप्शन सी है आपका 0.54 एंड ऑप्शन डी है आपका 0.6। आपको टेबल जो दी हुई है वो भी बना देते हैं आप। तो टेबल में दिया है आपको, आ, मुझे standard deviation निकालना है, तो मैं सीधा standard deviation के बेसिस पे टेबल बनाऊंगा। क्वेश्चन जो दिया था वो मैं ब्लैक कलर से लिख रहा हूँ। तो यहाँ पे आपका जाएगा एक्स, यहाँ पे आपका आ जाएगा एक्स, ये हमारा टेबल कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे मैं इसमें लिखता हूँ, यहाँ पे आपका जाएगा एक्स, यहाँ आपका आ जाएगा पी एक्स, यहाँ आपका आ जाएगा एक्स आई स्क्वायर, इसमें आ जाएगा आपका एक्स आई पी एक्स आई। और आपको जो टेबल में दे रखा है एक्स की वैल्यू जो आपको दे रखी 1 2 3 दे रखी है, तो 1 2 एंड 3, ठीक है। सो आपको क्वेश्चन में दिया है यहाँ पे एक्स आई दिया हुआ था और यहाँ पे आपको पी एक्स आई गिवन है। एक्स आई आपको दिया हुआ है 1 2 3, पी एक्स आई आपको दिया हुआ है 0.3, 0.6 एंड 0.1। चलिए तो अब हमें सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हमें एक्स आई स्क्वायर चाहिए, क्योंकि हमारे पास फॉर्मूला क्या होगा, S D is equal to क्या होता है, सॉल्यूशन में हम जाएं तो S D is equal to under root of variance, और वेरिएंस क्या होता है आपका, अभी लिखा था direct, summation of X I square into P X I minus summation X into P X I का whole square. So X I square हो जाएगा वन, टू टू जा फोर, थ्री जा nine. So X I into P X I अगर मैं निकालूं यहाँ से तो one into point three point three, two into point six one point two, three into point one point three. Now X I square into P X I अगर मैं यहाँ से निकालना चाहूँ तो ये हो जाएगा one into point three point three, four into point six point two point four, nine into point one point nine. तो आपको इसको जोड़ना है, अब समय कर दीजिए। सो यहाँ पे टोटल मैं लिख देता हूँ कलर चेंज करके। सो यहाँ पे आपका आ जाएगा टोटल। सो टोटल है आपका point three point three one point six, sorry point three point three point six point six और one point two one point eight आपका यहाँ पे आ जाएगा। और ये हो जाएगा आपका कितना, यहाँ पे आपका आ जाएगा point three and point three and one point point nine, one point two, one point two, two point four, ये आपका आ जाएगा two point four, one point two and so it is coming out to be three point six, right. So आपको वेरिएंस अगर मैं यहाँ पे निकालूं तो वेरिएंस हो जाएगा three point six minus one point eight का होल स्क्वायर, सिग्मा आपका क्या हो जाएगा इसका अंडर रूट। सो आपको क्या करना है, so that is equal to under root of three point six minus one point eight का आपका जो आप वैल्यू रखोगे वन पॉइंट एट का स्क्वायर, तो कैलकुलेटर में डाल दो, वन पॉइंट एट का स्क्वायर आपका जनरली होता है three point two four, three point two four आ गया। तो थ्री पॉइंट टू फोर आपने इसको सॉल्व किया तो ये हो गया under root of point three six. So under root of point three six is point six is your answer. So अगर आपके पास इक्वेशन पता है तो डायरेक्टली क्वेश्चन को सॉल्व आउट कर सकते हो। सो आपका करेक्ट ऑप्शन हो गया यहाँ से option number D, point six is the right answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसी के ऊपर जो आपसे आया है GATE में टू थाउजेंड फोर में, कंप्यूटर साइंस engineering में क्वेश्चन है। आई थिंक क्वेश्चन नंबर फोर्थ है ये आज की क्लास का। An examination an examination paper has 150 MCQ of 1 mark each. With each question, with each question having four choices. Each incorrect answer, each incorrect answer fetches minus 0.25 marks. Suppose 1000 students choose all their answers randomly with uniform probability. Uniform मतलब नियरली नियरली सेम probability के होंगे विथ यूनिफॉर्म probability. तो क्वेश्चन देता है the sum total of the sum total of the expected marks expected marks obtained by all these students by all these students is, option दिया आपको A zero, B two five five zero, option C दिया आपको seven five two five and option D दिया है आपको एंड ऑप्शन डी दिया आपको नाइन थ्री सेवन फाइव। चलिए सोल्यूशन करते हैं। तो आपके पास दो वैल्यूज हैं यहाँ पे, एक तो आपके पास x है और पी एक्स है। आपको एक्सपेक्टेड टोटल निकालना है, इसका मतलब आपको x I P x I मतलब सबसे पहले तो आपको mean निकालना पड़ेगा। तो अभी या तो हो सकता है कि वो सही आंसर करेगा, सही आंसर करने का उसको वन मार्क्स मिल रहा है, गलत करने का उसको माइनस पॉइंट टू फाइव मिलता है। तो पी एक्स उसका क्या हो जाएगा, सही करने की वैल्यू हो जाएगी वन बाई फोर, गलत करने पे उसको आंसर हो रहा है थ्री बाई फोर। ठीक है, सो अगर आपको एक्स पी एक्स आई निकालूं तो यहाँ से हो जाएगा ये वन बाई फोर और ये हो जाएगा आपका minus point two five into this much. So आप इसको सॉल्व कर लो, minus point two five into this much आपका हो जाएगा three by four are divided by into minus of point two five. So this is coming out to be minus of zero point one eight seven five. So आपका ई एक्स यहाँ से कितना आ जाएगा, ई एक्स हो जाएगा one by four minus point one eight seven five. So it is coming out to be plus one by four, so it is coming out to be point one by sixteen, that is equal to one by sixteen in fraction अगर मैं इसको लिखूं तो। तो आपको जब ई एक्स पता चल गया, जैसे आपको ई एक्स पता चल गया तो आप क्या कर सकते हो, ये लिख सकते हो कि कितना मार्क्स मिलेगा वन फिफ्टी में, एवरेज कितना मार्क्स आपको मिल सकता है। So average marks obtained in one fifty questions. So expected marks obtained in one fifty questions. भाई एक क्वेश्चन पे वन बाई सिक्सटीन मिल रहा है तो वन फिफ्टी क्वेश्चन पे कितना मिलेगा, one by sixteen to one by fifty. तो ये आपका आ रहा है करीब, ये अगर मैं देखूं तो ये कट जाएगा टू से seventy five by eight marks पर स्टूडेंट। आपको स्टूडेंट कितने दिए हैं इन्होंने, अगर क्वेश्चन को फिर से पढ़ें तो क्वेश्चन में कहता है आपके पास स्टूडेंट कितने, थाउजेंड है, थाउजेंड स्टूडेंट का मार्क्स कितना हो जाएगा। So expected total of total marks of 1000 students. तो एक एक स्टूडेंट का 75 बाई 8 है तो इतना हो जाएगा। अब ये आपका कट जाएगा, इसको आप जब कैलकुलेटर में डालते हो तो वैल्यू आ रही है 9375 marks. So option is D, so D is the correct option. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसी में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन आया है, इफ GATE 2011 का क्वेश्चन है, if the difference between, if the difference between the expectation of the square of a random variable ex square and the square of the expectation of the random variable ex का whole square is denoted by r, then आपको ऑप्शन दिया है r is equal to 0, r is less than 0, C, r is greater or equal to 0, r is greater than 0. Solution. So basically ये कह क्या रहा है देखो तो r क्या है basically, r is equal to ex square minus ex का, सॉरी, माइनस ex का होल स्क्वायर। तो ये कुछ और नहीं है, क्या है ये तो वेरिएंस है। कल जब मैंने वेरिएंस बताया तो ये भी बताया था कि वेरिएंस कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता है, तो नेगेटिव नहीं हो सकता ये तो होगा ही नहीं कभी भी। हाँ, जीरो के बराबर हो सकता है, जीरो से बड़ा हो सकता है। तो ए और डी को कंबाइन कर रहा है option number C, so correct option is C. ठीक है, so correct answer is C. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 6। GATE आपका आया है, ये GATE आपका GATE 2012 में क्वेश्चन है, consider a random variable x that takes values plus 1 and minus 1 with probability 0.5 each. The values of the values of the cumulative distribution function fx at x is equal to minus 1 and plus 1 are. Option दिया आपको 0 and 0.5, दूसरा दिया 0 and 1, C है 0.5 and 1, 0.5 and 1, and option D है आपका 0.25 and 0.75। चलिए अब देखिए एक टॉपिक यहाँ पे ये जो इन्होंने पूछा क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन, तो ये चीज मैंने अभी बताई नहीं what is cumulative distribution function, तो पहले ये देख लेते हैं क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन होता क्या है। सो, आ, इसको मैं यहाँ पे नोट बना के लिखता हूँ पहले, note what is cumulative distribution function. The function fx is defined by fx is equal to summation of xi is less or equal to x pxi is called cumulative function. कहने का मतलब क्या है, जैसे कल हमने क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालते थे वैसे ही, तो pxi बेसिकली क्या है, pxi is equal to fxi minus fxi minus 1। आपको क्या करना है, पिछली वैल्यू में से उसको घटाते जाना है। सो, इसका मतलब क्या होगा, इसकी वैल्यू भी हमेशा क्या होंगी, लेस और इक्वल टू 1 लाइक करेंगे। तो दिस इंप्लाइज, नेक्स्ट पेज में जाता हूँ, दिस इंप्लाइज जो आपका क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन होगा वो भी ग्रेटर और इक्वल टू इसके होगा। सो, अब मैं क्वेश्चन पे आ जाता हूँ, सोल्यूशन क्वेश्चन पे आ जाता हूँ आपके। तो क्वेश्चन कहता है आपका x है और pxi है, एक बार माइनस वन मिलता है, एक बार वन मिलता है, राइट। तो वैल्यू जिन्होंने आपको मिली है बच्चे को, कहता है plus one and minus one, sorry plus one and minus one है, तो प्लस वन एंड माइनस वन दोनों की probability पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव है। तो ये अगर पॉइंट फाइव है तो ये भी पॉइंट फाइव दी है। तो अगर आपको क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन बनाना है, देखेंगे अगर आपको क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन बनाना है डिस्ट्रीब्यूटिव फंक्शन बनाना है तो कैसे लिखोगे आप x और एफ एक्स, ये हो गया प्लस वन और ये हो गया माइनस वन, इसके ऊपर कोई वैल्यू नहीं है तो ये तो हो गया पॉइंट फाइव। अच्छा जरा देखो आगे, आपको क्या करना है, ये लगाना है ना, P X I is equal to F X I minus F X I minus one. तो आपको क्या करना है, आपको क्या करना है यहाँ पे, आपको यहाँ पे वो वैल्यू लिखनी है जिसको जोड़ घट माइनस करने पे पीछे वाले वैल्यू से ये आ जाए। तो अगर आपको पॉइंट फाइव में आप किसमें से पॉइंट फाइव घटाओ तो पॉइंट फाइव आएगा, तो वन में से अगर आप पॉइंट फाइव घटाओगे तो आपको ये वैल्यू मिलेगी। तो इससे क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन क्या हो जाएगा, वो ये हो जाएगा। हाँ, डिस्क्रीट रैंडम फंक्शन कोई पूछता तो ये होता। सो आपका आंसर क्या हो जाएगा, point five and one. So correct answer is C. तो इस तरीके से आप क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन को भी डिफाइन कर सकते हो। क्लियर है? सो ये आपका होता है cumulative distribution function. Last question आपका जनरल डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन से, आई थिंक क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है ये। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ के आया है आपका GATE, uh, 2014 में। A machine, a machine produces 0, 1 और 2 defective pieces, two defective pieces in a day with an associated probability of, with an associated probability of 1 by 6, 2 by 3 and 1 by 6 respectively. उनकी probability भी आपको गिवन है। तो पूछता है the expectation and variance of defective pieces are. Simple question है, सबसे हम वही कर रहे हैं। आपको ऑप्शन दिया है यहाँ पे A 1 and 1 by 3, option B दिया है आपको 1 by 3 and 1 and 1, option C दिया है आपको यहाँ पे, आ, 1 एंड 4 by 3 and option D दिया है आपको 1 by 3 and 4 by 3। Simple तरीका, आप टेबल बना लो फटाफट। सोल्यूशन, चलिए टेबल बना लेते हैं। सो आपका आएगा एक्स पी एक्स आई, तो हमारे पास तीन वैल्यूज हैं, तीन वैल्यूज इतने में आ जाएंगी आराम से। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा एक्स, यहाँ पे आप लिख लोगे अपना पी एक्स, यहाँ पे आप लिख लोगे एक्स आई स्क्वायर, यहाँ पे लिख लोगे आप X I P X I, सो अभी मैं पेन वापस ले लेता हूँ। सो क्वेश्चन में जो गिवन है वो पहले वो लिख देता हूँ। यहाँ पे आपको एक्स आई और पी एक्स आई दिया है। कहता है कोई कंपनी है जो दो जीरो वन और टू डिफेक्टिव पीसेस बनानी है, या तो एक भी नहीं, या तो एक भी डिफेक्टिव पीस या दो डिफेक्टिव पीस, इनकी probability है one by six, two by three and one by six. चलिए अब वो कहता है mean निकालें, तो mean निकालने के लिए सबसे पहले हम एक्स आई स्क्वायर निकाल लेते हैं। तो एक्स आई जीरो वन टू टू या फोर। mean के लिए आपको चाहिए X I P X I, हो जाएगा one zero two by three two by six. फिर X I square P X I भी चाहिए क्योंकि आपको वेरिएंस भी पूछा है, तो हो जाएगा zero two by three four by six. अब आप इनका टोटल कर लो तो हो जाएगा two by three plus two by six, इसको two by three plus two by six ये आपका वन बाई थ्री हो रहा है। So it is coming out to be three by three, that is one. और ये हो गया आपका two by three plus four by six, ये भी आपका टू बाई थ्री ही आ रहा है। Two by three plus two by three that is coming out to be four by three. ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। सो mean आपका क्या होता है, mean is equal to mean या एक्सपेक्टेशन जिसको हम बोलते हैं, it is equal to summation X I into P X I. So it is coming out to be one. And variance जो होता है आपका वो होता है क्या, summation X I square P X I minus summation X I P X I का होल स्क्वायर। तो ये आया आपका कितना, ये आया आपका four by three minus one का square. So that is equal to four by three minus one, so it is coming out to be one by three your answer. So correct option है one and one by three, one and one by three is A, so A is the correct option. ठीक है, सो आज की क्लास में हमने आपकी पहली type of probability distribution function जिसको हम जनरल डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन भी कहते हैं उसको सॉल्व आउट किया है। कल की क्लास में हम सॉल्व करेंगे बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन के क्वेश्चंस, साथ ही साथ फर्दर जो टॉपिक्स हैं जैसे Poisson distribution, geometric and hyper geometric distribution, उनके क्वेश्चंस को भी हम सॉल्व आउट और उनके कॉन्सेप्ट को समझेंगे। सो थैंक यू ऑल। और कोई भी किसी को कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में रिप्लाई कर सकते हैं, अपना डाउट डाल सकते हैं, मैं उस पर जल्द से जल्द आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। एंड मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और दूसरों के साथ शेयर भी करें। Thank you.